दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel techno GF में। दोस्तों यदि आप Dream 11 खेलते हो तो Dream 11 में आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैप्टन और वाइस कैप्टन फास्ट बॉलर को बनाएंगे या फिर स्पिनर को, ये हम कैसे जानें। आज का मैच का जो है fast bowler spin fast bowler चलेगा या स्पिनर चलेगा, ये हम कैसे पता करें और कैसे समझें कि फास्ट बॉलर को कैप्टनशिप बनाना है या फिर स्पिनर को कैप्टनशिप बनाना है। तो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज रहते होगे दोस्तों आप लोग। होता क्या है दोस्तों, जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक आप अच्छी टीम नहीं बना पाओगे, और अच्छी टीम नहीं बना पाओगे तो आप रैंक वन भी नहीं ला पाओगे। तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि Faster को बॉलर कैप्टनशिप बनाना है या फिर स्पिनर को। तो इस वीडियो में आपको कन्फ्यूजन दूर करूंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करना है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि फास्ट बॉलर को या स्पिन बॉलर को कैप्टन वाइस कैप्टन ठोकना है, कब ठोकना है कब नहीं ठोकना है, ये सब चीज़ बताऊंगा, ठीक है। देखिए आज का जो मैच है दोस्तों, ये देखिए लखनऊ वर्सेस सीएसके का मैच है, ठीक है। इस मैच में आखिर मान लीजिए चाहे कोई भी मैच हो उसमें आप बॉलर को कब बनाएंगे, बैट्समैन को कब बनाएंगे, तो जो भी मैच है उस मैच को ध्यान में रखना है आज किसका मैच है, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है फैन कोड। आप देख पा रहे हैं दोस्तों, फैन कोड एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल एप्लीकेशन है और काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी Dream 11 पे टीम बनाने के लिए इस एप्लीकेशन से, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, Lucknow super versus Chennai Kings का एक मैच है आज, ठीक है। इस पर क्लिक कर लेना है। जो भी मैच का स्पिनर को कैप्टनशिप बनाना है या Faster को, जो भी मैच का आपको चाहिए उस मैच को पहले आप निकाल लीजिए। मैच को निकालने के बाद यहाँ देखिए फैंटेसी पे क्लिक करना है। फैंटेसी पे क्लिक करने के बाद यहाँ आना है दोस्तों, और यहाँ आने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ सी ऑल एक्सपर्ट टिप्स, इस पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए ये पिच का हाल बताएगा, ठीक है। यहाँ देखिए Faster है, यहाँ देखिए पेसर फास्ट बॉलर तिरपन परसेंट और स्पिनर सैंतालीस परसेंट। कितना का अंतर है दोस्तों यहाँ पे, मात्र तीन पॉइंट का अंतर है। सैंतालीस और तीन, पचास और पचास सौ, तिरपन पेसर है और सैंतालीस स्पिनर है, मात्र तीन पॉइंट का अंतर है दोस्तों। लेकिन पेसर ज़्यादा है स्पिनर से, ठीक है। तो इस वीडियो में हम इस पिच को देख के हम बता सकते हैं कि पेसर ज़्यादा विकेट लेगा, स्पिनर कम लेगा। ऐसा बात नहीं है दोस्तों स्पिनर को विकेट नहीं मिलेगा, स्पिनर को भी विकेट मिलेगा, ठीक है, पेसर को भी मिलेगा, दोनों को विकेट मिलेगा, लेकिन पेसर ज़्यादा ले सकता है स्पिनर की अपेक्षा। स्पिनर को एक से दो स्पिनर को विकेट मिलेगा मात्र, लेकिन पेसर तीन को भी मिल सकता है, चार को मिल सकता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ देख लेना है दोस्तों कि पेसर ज़्यादा है या स्पिनर ज़्यादा है। अगर पेसर ज़्यादा है तो समझ जाना कि पेसर को विकेट मिलेगा और कैप्टनशिप फास्ट बॉलर को बना देना है, आंख बंद करना है, फास्ट बॉलर को बना देना है, ठीक है। अब यहाँ स्पिनर है दोस्तों, देखिए सैंतालीस परसेंट, आप स्पिनर को भी कैप्टन वाइस कैप्टन यहाँ ठोक सकते हो। अगर दस पन, दस पंद्रह का अंतर है, जैसे यहाँ पर अगर बीस रहेगा स्पिनर और Faster रहेगा साठ प्लस, तो स्पिनर को मत बना दोस्तों कैप्टन टीम, कभी मत बनाना स्पिनर को, Faster को बना देना आप यहाँ पे, ठीक है। अगर फास्ट कम रहेगा और स्पिनर ज़्यादा रहेगा तो आंख बंद करना और स्पिनर को कैप्टनशिप बना देना है, ठीक है। तो आज का जो मैच है दोस्तों देखिए लखनऊ वर्सेस चेन्नई का मैच है और इसमें देखिए आंखों देखा हाल क्या बता रहा है दोस्तों, पेसर और स्पिनर इन दोनों में से आप किसी को बना सकते हो, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पर पेसर को मिलेगा विकेट, ज़्यादातर Faster को यहाँ पर विकेट मिलेगा, देख सकते हैं ये बता रहा है। अब मैं ये क्यों बता रहा हूँ, चलिए इससे पिछले वाला जो मैच है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखिए ये दोस्तों देखिए ये कल का मैच था, ठीक है, कोलकाता वर्सेस बैंगलोर का मैच था, ठीक है। यहाँ पे मैंने फैंटेसी पे क्लिक किया और फैंटेसी पे क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए मैं आता हूँ यहाँ पे सी ऑल एक्सपर्ट्स पे टिप्स पे यहाँ पे क्लिक किया। देखिए दोस्तों छप्पन परसेंट पेसर, चौवालीस स्पिनर, कितना का अंतर था दोस्तों आप ही बताइए, मात्र चार पॉइंट का अंतर है। और आज का जो मैच है उसमें तीन पॉइंट का अंतर है। देखिए स्पिनर को कितना विकेट मिला, डब्ल्यू हसरंगा चार विकेट लेकर गया अकेले ही, और आप अगर गिनती करें तो कम से कम स्पिनर को विकेट मिला है, मात्र एक ही ऐसा स्पिनर है डब्ल्यू हसरंगा जिसको चार विकेट मिला है। बाकी पेसर में दोस्तों देखिए कितने पेसर को विकेट मिला है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। टीम साउदी तीन विकेट लिया था, आप जाकर देख लो। आकाशदीप तीन विकेट लिया था, उमेश यादव दोस्तों दो विकेट लिया था, ठीक है। तो कितने सारे तीन तीन बॉलर को, Faster bowler को विकेट मिले, ठीक है। तो तीन तीन छः दो आठ, लगभग दस विकेट जो है Faster को मिले और स्पिनर को मात्र चार विकेट मिले। तो यार दोस्तों देख देख सकते हो जिसमें डब्ल्यू हसरंगा कैप्टनशिप हुआ था। तो आप ऐसा कर सकते हो। देखो यार कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। यहाँ पे आके पिच रिपोर्ट पे देख लेना है कि पेसर कितना है और स्पिनर कितना है। आप इन दोनों में से किसी एक को कैप्टनशिप ठोक दो, वाइस कैप्टन आप इन दोनों में से किसी को भी ठोक सकते हो। अगर Faster है तो Faster को भी कैप्टन ठोक सकते हो। अगर आप स्पिनर को लगता है कि हाँ यार स्पिनर कैप्टन चलेगा आज, उसको ठोक दो, वाइस कैप्टन आप पेसर को ठोक दो, लेकिन इससे ऊपर नहीं जा पाएगा। आप कन्फर्म बैट्समैन को आप मत बनाना, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे बैट्समैन को कब बनाना है कैप्टन वाइस कैप्टन, ये मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा दोस्तों कि बैट्समैन को कब बनाना है कैप्टन और वाइस कैप्टन। लेकिन अगर यहाँ पर स्पिनर 30% या 22% या 15% है तो बिल्कुल भी मत बनाना स्पिनर में से, ठीक है, Faster को ही बनाना। अगर Faster यहाँ पे कम होता है, ठीक है, 20 या 22 या 25 या 30 या 40, ठीक है, और यहाँ पे 60 रहता है स्पिनर का, तो आप स्पिनर को आंख बंद करके कैप्टनशिप ठोक दो, ठीक है। तो आज का जो मैच है दोस्तों, आज का मैच में देखिए यहाँ पर पेसर ज़्यादा काम करेगा, तो मैं यहाँ पर Dream 11 खोल लेता हूँ दोस्तों। और यहाँ देखिए Dream 11 खोलने के बाद अब आज का जो मैच है दोस्तों, ठीक है, आज का मैच है लखनऊ वर्सेस सीएसके का, तो इसमें कौन चलने वाला है दोस्तों, Faster बॉलर चलेगा। अभी मैंने आपको पिच रिपोर्ट दिखाया दोस्तों, Faster बॉलर चलेगा इसमें। देखिए Faster में क्या है, चेन्नई में ब्रैवो, आप सोच सकते हैं कितना खतरनाक बॉलर है दोस्तों, ठीक है। दीपक चहर नहीं खेलेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए डी चमीरा कितना खतरनाक बॉलर है, आपको पता है पिछले मैच में तीन तीन विकेट लिया था इन लोगों ने, ठीक है, ये भी तीन विकेट लिया था। आज Faster का ही पीछे दोस्तों, Faster को आज आप कैप्टन बना सकते हो आराम से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आवेश खान है, बिश्नोई है, देख सकते हैं दोस्तों, ये लब ये सब आज विकेट लेगा। स्पिनर में ज़्यादातर कोई है ही नहीं दोस्तों, बहुत कम है स्पिनर में।
ये देखो बहुत कम है स्पिनर में, ठीक है, स्पिनर में है ही नहीं। देखो एस नदीम है शायद, ये स्पिनर है, देखो एक स्पिनर है मात्र, देखिए लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, मात्र एक ही स्पिनर है और यहाँ पे स्पिनर है भी नहीं। ऑलराउंडर में बात करें तो मात्र दो स्पिनर है, देख लो यहाँ जडेजा स्पिनर है, मोइन अली स्पिनर है। जडेजा भी विकेट ले सकता है दोस्तों, मैंने दिखाया मात्र पेसर और स्पिनर में मात्र चार पॉइंट का अंतर है, तो जडेजा भी आज विकेट उखाड़ सकता है। मोइन अली खेलेगा तो ये भी ले सकता है विकेट। तो ज़्यादातर आपको जो कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है वो बॉलर से बनाना है, पिच रिपोर्ट देख के, ठीक है। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में थोड़ी सी आपको हेल्प मिली होगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।